युक्रेन को अमेरिकी मदद मिलने से बौखलाय रूस को अब कुछ सूज नहीं रहा है इसके लिए वो भी नए-नए और चौकाने वाले फैसले ले रहा है और युक्रेन के मदददारों पर तरह-तरह के आरुप लगा रहा है और उन्हें धंका रहा है कुछ समय पहले ही रूसी राश्टपती पुतिम के एक करीवी ने पोलेंड की राजधानी को रूस का हिस्सा बता दिया था और उसे हर हाल में वापस रूस में मिलाने का दावा किया था अब वही पोलेंड रूस के लिए मुसीबत बन गया है पोलेंड के उपर रक्षा मंत्री सेजरी टॉमजिक ने दावा किया कि युक्रेंड को रूस में लबी दूरी के लक्षियों को मारने के लिए पश्चिमी हत्यारों का इस्तेमाल करने का अधिकार है मंत्री ने कहा कि युक्रेन रूस के खिलाफ पोलेन द्वारा दिये गए हतियारों सहीद पश्चिमी हतियारों का उपयोग करता है तो पोलेन को कोई आपत्ती नहीं है उन्होंने ये भी अपील की कि अन्य पश्चिमी देशों को भी युक्रेन को दिये गए हतियारों के उपयोग पर लगे प्रतिवंद हटा देना चाहिए। ये अन्य लोग खास तोर से अमेरिका ने इस बात पर जोर दिया कि युद्ध को बढ़ने से रोकने के लिए प्रतिवंद जरूरी है। यही वज़ा है कि रूस युक्रेन द्वारा लंबी दूरी वाले पश्चिमी हतियारों के इस्तिमाल की कड़ी निंदा कर रहा है। रिज़ेश मंत्री सरगेई लावरों ने तर्ग दिया कि नेटो के महासचिव स्टोल्टेनबर्ग ने प्रतिमंध हटाने की अपील करके अपने अधिकारों का अधिकरमण किया है। रूस का ये भी कहना है कि युकरेन के नेटो समर्थकों को पता होना चाहिए कि रूस के खलाफ पश्चिमी हतियारों के उपयोग से युद्ध गंभीर रुप से बढ़ सकता है। इसके गंभीर परिडाम हो सकते हैं। हाला कि कुछ नेटो सदस्यों ने रूस से और अधिक हमले के आवान की निंदा की है। रूस की तरफ से पश्चिमी हतियारों को लेकर जिस तरह से एक के बाद एक बयान आ रहे हैं। उनसे साफ पता चलता है कि इन हतियारों से रूस को खत्रे का अंदाजा है। क्योंकि अभी तक जब यूक्रेन के पास हत्यार नहीं थे तब तक रूस की तरफ से हमले रोकने का कोई प्रयास नहीं दिखा बलकि मौका देखकर उसने रूस में हमले बढ़ा दिये थे और यूक्रेन के कई इलाकों पर कबजा करने में लगा रहा लेकिन अब बदलते हालाद के मताबिक रूस रन नीती के साथ साथ कूट नीती का भी सहारा ले रहा है रहा है